हेलो एवरीवन, मैं प्रदीप सर। जैसा कि हम लोग आईईसी अर्थात इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल के सब्जेक्ट में हम लोग पावर डायोड्स के बारे में पिछले लेक्चर में पढ़े थे। हमने आपको बताया था कि पावर डायोड क्या होता है। यह हाई वोल्टेज हाई करंट के लिए यूज किया जाता है, है ना, इंडस्ट्रियल एरिया में, क्योंकि इंडस्ट्रियल एरिया मतलब जहाँ पे कंपनी होगी, कंपनी वगैरह हाई वोल्टेज हाई करंट पे जो है अपना बड़ी-बड़ी मशीनें वहाँ पे चलती हैं और वर्क डन होता है, तो उसके अनुसार ही यह डायोड बनाया गया है, पावर डायोड। और पावर डायोड के बारे पावर डायोड के बारे में हमने पिछले लेक्चर में आपको बताया था। तो इस लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि पावर डायोड कितने प्रकार के होते हैं। जैसा कि हमने पिछले लेक्चर में भी आपको बताया था, पावर डायोड को निम्नलिखित तीन भागों में बांटा गया, मतलब तीन प्रकार के इसको बनाया जाता है। एक जनरल पर्पज डायोड मतलब सामान्य उद्देश्य डायोड, है ना, और दूसरा हमने आपको बताया था फास्ट रिकवरी डायोड, और लास्ट जो है फास्ट रिकवरी डायोड जैसा कि यहाँ पे है, और लास्ट आपको इसमें बताया गया था कि शॉटकी डायोड। ये तीन प्रकार के डायोड्स होते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग वही तीनों के बारे में देखेंगे इस लेक्चर में। तो देखिए, जैसे सामान्य उद्देश्य डायोड मतलब क्या होता है, जनरल पर्पज, सामान्यतः, है ना, बहुत अधिक नहीं, सामान्य रूप से कार्य करने के लिए जो डायोड यूज होते हैं, सामान्य उद्देश्य डायोड होते हैं। इसमें होता क्या है, एक तरफ एन टाइप और एक तरफ पी टाइप का सेमीकंडक्टर अर्थात अर्धचालक से मिलकर यह बना होता है, ठीक है। इसमें दिक्कत क्या हो जाती है कि ये सामान्य उद्देश्य डायोड जो होते हैं, इसकी जो चालन क्षमता होती है वह थोड़ा स्लो होती है। फास्ट रिकवरी समय जो होता है इसमें 25 माइक्रो सेकेंड, मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स की दुनिया में 25 माइक्रो सेकेंड भी बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। फास्ट होना चाहिए हर एक चीज़, और जैसा कि आप लोग जानते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में हर एक चीज़ें बहुत ही फास्ट तीव्र गति से काम करती हैं, ठीक है। तो सामान्य उद्देश्य दिष्टकारी डायोड, दिष्टकारी इसे क्यों कह रहे हैं, क्योंकि डायोड ही आप जानते हैं कि आपने इलेक्ट्रॉनिक्स फर्स्ट में पढ़ा होगा, डायोड क्या करता है, एसी विद्युत धारा को डीसी विद्युत धारा में बदलता है, है ना, डीसी में बदलता है, तो इसलिए उसको रेक्टिफायर कहते हैं या दिष्टकारी कहते हैं। मतलब एसी को जो डीसी में बदलता है उसे दिष्टकारी कहते हैं, ठीक है। तो फास्ट रिकवरी जो समय इसका होता है वह अधिक, लगभग 25 माइक्रोसेकंड होता है। 25 माइक्रोसेकंड ऐसे हम लोगों को सुनने में और समझने में लग रहा है 25 माइक्रोसेकंड तो बहुत ही, माइक्रो मतलब क्या, 10 के घाते माइनस छः, है ना, 25 इंटू दस के घाते माइनस छः सेकेंड, मतलब माइनस छः बहुत ही कम होता है, ठीक है। तो फिर भी यह इलेक्ट्रॉनिक्स के क्षेत्र में ज़्यादा माना गया है, ठीक है। तो 25 माइक्रोसेकंड होता है तथा इसका उपयोग कम स्पीड, जहाँ पे थोड़ा कम स्पीड होगा वहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है। इसकी करंट रेटिंग आपको दिखाया गया है। इसकी करंट रेटिंग कितना होता है, एक एम्पियर से 200 एम्पियर तक होता है। और वोल्टेज रेटिंग इसकी कितनी होती है, 50 वोल्ट से 5000 वोल्ट तक होता है। 5000 वोल्ट बहुत होता है, ठीक है। वैसे थ्री फेज की सप्लाई में 440 वोल्ट आता है, तो उस हिसाब से 50 वोल्ट से लेकर ये 5000 वोल्ट तक आसानी से ये चल सकती हैं। तथा इनका अंत बायस, रिवर्स बायस में इसका जो प्रतिरोध होता है वन ओम से दो ओम होना चाहिए, ये किलो ओम होना चाहिए, ठीक है, किलो ओम के लगभग होना चाहिए। अग्र, अग्र फॉरवर्ड में तो हाँ सही है, फॉरवर्ड बायस में जो इसका प्रतिरोध होना चाहिए, फॉरवर्ड में क्या होता है, डायोड की प्रतिरोध बहुत कम होता है, रिवर्स बायस में इसका प्रतिरोध क्या होता है, बहुत ज़्यादा होता है। तो इसका जो फॉरवर्ड बायस में, अग्र बायस में जो होता है, फॉरवर्ड बायस मतलब अग्र बायस में जो रेजिस्टेंस होता है वन ओम से दो ओम के लगभग होना चाहिए, मतलब बहुत कम होना चाहिए। जबकि यही रिवर्स बायस में अगर हो जाए हमारा डायोड, तो इसका जो ओम होना चाहिए, प्रतिरोध होना चाहिए, वह क्या होना चाहिए, मेगा ओम में, मेगा मतलब दस के घाते छः ओम के लगभग होना चाहिए। बहुत अधिक होता है रिवर्स बायस में प्रतिरोध किसी भी डायोड का। डायोड का जो प्रतिरोध होता है रिवर्स बायस में मैक्सिमम होता है, बहुत अधिक होता है, और जो फॉरवर्ड बायस में इसका प्रतिरोध होता है वह क्या होता है, बहुत कम होता है और होना भी चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा जनरल पर्पज डायोड है, एक पी टाइप और एक एन टाइप से मिलकर ये बना होता है, ठीक है। तो ये सामान्य उद्देश्य डायोड और ये सामान्य डायोड इस प्रकार से काम करता है, POWER DIODE, ठीक है। तो इसी में जो दूसरा हमने आपको बताया था फास्ट रिकवरी डायोड, तो कुछ नहीं, रिकवरी टाइम मतलब होता है ऑन ऑफ होने में, रिकवर करने में जो समय लगता है, है ना, उसी समय को रिकवरी टाइम कहते हैं। तो फास्ट रिकवरी डायोड उसी जनरल पर्पज डायोड को ही उसमें और अधिक इम्प्योरिटी मिला के उसकी चालकता को बढ़ा के उसका रिकवरी टाइम क्या कर दिया गया है, कम कर दिया गया है इसमें, ठीक है। तो वह उसी को जो है हम लोग फास्ट रिकवरी डायोड कहते हैं। और इसका जो ऑपरेशन टाइम होता है वह बहुत ही कम होता है, ठीक है। तो देख लेते हैं हम लोग क्या लिखा है। आजकल पावर, आजकल पावर अर्धचालक युक्तियों में फास्ट रिकवरी डायोड बहुत ही प्रचलित है, इसका उपयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है। इनका उपयोग महत्वपूर्ण क्षेत्र वैद्युत पावर में रूपांतरण के लिए, मतलब वही एसी डीसी को बदलने के लिए, यह उच्च आवृत्ति लगभग one kilo hertz, one kilo hertz तक इसका यूज किया जा सकता है। जबकि विशेष प्रकार से बनाई गई फास्ट रिकवरी डायोड का उच्च आवृत्ति लगभग 10 किलो हर्ट्ज तक के लिए इसका उपयोग किया जा सकता है फास्ट रिकवरी डायोड का, ठीक है। और फास्ट रिकवरी डायोड का जो रिकवरी टाइम होता है पाँच माइक्रो सेकेंड है ना, बहुत ही कम होता है पाँच माइक्रो सेकेंड, तो बहुत ही कम होता है तक होता है। इसकी करंट रेटिंग वन एम्पियर से 200 एम्पियर तक होती है और वोल्टेज रेटिंग कितनी होती है, 50 वोल्ट से 3000 वोल्ट तक यह आसानी से आप इसको चला सकते हैं, ठीक है। ए, इसको एपिटेक्सियल ग्रोथ के द्वारा भी बनाया जाता है, ठीक है। बनाने के कारण इसका जो आधार होता है, बेस होता है, थोड़ा चौड़ा हो जाता है, इसलिए इसकी फास्ट रिकवरी टाइम 50 माइक्रो सेकेंड तक हो जाती है, ठीक है। आ, तो ये था हमारा ये जो है फास्ट रिकवरी डायोड, ये होता है और इस प्रकार से ये काम करता है, ठीक है। बेस अगर चौड़ा हो जाएगा भाई तो इसका जो रिकवरी टाइम होगा वो बढ़ जाएगा, ठीक है। बेस इसलिए क्या बनाना चाहिए हमको, मध्य वाला जो बेस होता है उसको थोड़ा कम चौड़ा बनाना चाहिए, ठीक है। और प्रॉपर तरीके से बनाएंगे तो इसका रिकवरी टाइम पाँच माइक्रो सेकेंड ही होता है। तो जनरल पर्पज डायोड की अपेक्षा यह फास्ट काम करता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये फास्ट रिकवरी डायोड हमारा काम करता है। इसी क्रम में तीसरा जो हमारा था, आपको हमने बताया था शॉटकी डायोड, है ना। जो शॉटकी डायोड होता है यह उन सबसे थोड़ा अलग होता है। क्यों? क्योंकि इसमें हाई डोपिंग किया जाता है पांच संयोजकता वाला। मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसमें पांच संयोजकता वाला हाई डोप्ड किया जाता है। डोपिंग इम्प्योरिटी जितना अधिक होती है इसकी चालकता उतना क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाएगी? क्योंकि पांच संयोजकता वाला जब हम मिलाते हैं तो इसमें जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है वह बहुत अधिक हो जाती है होल्स से। तो इसमें जो करंट फ्लो होता है वह इलेक्ट्रॉन्स के कारण फ्लो होता है और इलेक्ट्रॉन्स के कारण करंट बहुत तीव्र गति से फ्लो होता है अपेक्षा होल्स के, ठीक है। तो यही कारण है कि शॉटकी डायोड जो होता है बहुत ही फास्ट ऑपरेशन, ऑपरेशन देता है और बहुत ही अच्छे से चलता है, ठीक है। तो देख लेते हैं शॉटकी डायोड, इसका उपयोग महत्वपूर्ण क्षेत्र में वैद्युत शक्ति रूपांतरण में, मतलब वही एसी डीसी में बदल, एसी को डीसी में बदलने में, इस प्रकार के डायोड में हाई पांचवें ग्रुप के परमाणु की डोपिंग मिलाई जाती है। जैसा कि आपको हमने पावर डायोड्स जब पढ़ा रहा था तभी बताया था कि जो होता है शुद्ध अर्धचालक, उसमें जो है हम लोग इम्प्योरिटी मिला के एन टाइप पी टाइप का बनाते हैं। तो एन टाइप कब बनाते हैं? जब पाँच संयोजकता वाला मिलाते हैं। और पी टाइप कब बनाते हैं? जब तीन संयोजकता वाला अपद्रव्य मिलाते हैं चालकता बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो इसमें क्या पाँच संयोजकता वाला मिलाया जाता है तो एन टाइप का अर्धचालक बनेगा और एन टाइप अर्धचालक में इलेक्ट्रॉन्स की संख्या क्या होती है? बहुत अधिक होती है, जिसके कारण उसका जो रिकवरी टाइम होता है वह भी बहुत कम होता है और फास्ट ऑपरेशन होता है, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन्स की संख्या अधिक हो जाएगी और इसकी कारण धारा केवल इलेक्ट्रॉन्स के कारण बहती है। यह हाई वोल्टेज कितना, 30 वोल्ट से 100 वोल्ट तक, ठीक है। करंट रेटिंग इसकी कितनी होती है भाई, 1 से 100 एम्पियर तक इसका उपयोग किया जा सकता है, ठीक है। जो शॉटकी डायोड होता है इसका आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंबल बना हुआ है, ये शॉटकी डायोड का सिंबल है और ये इसका एक तरफ मेटल रहता है, एक तरफ एन टाइप का लगा के बनाते हैं। और ये ट्रांजिस्टर का ये डायोड ही है, इसमें आपको बैरियर कैसे बनता है ये दिखाया गया है, कैसे पीएन जंक्शन को तोड़ते हैं, है ना, ये सारी चीज़ें दिखाई गई हैं। और इसमें सिलिकॉन ऑक्साइड का लेयर लगा के टर्मिनल कैसे बनाया जाता है, ये सारी चीज़ें इसमें दिखाई गई हैं। मेन थिंग्स इसका सिंबल आपको याद कर लेना है, देख लेना है, है ना। और इसका जो ऑपरेशन है फॉरवर्ड बायस का ये है, रिवर्स बायस का ये है, है ना। जैसे आप सामान्य डायोड के बारे में पढ़े होंगे उसी प्रकार से ये भी है इसका कैरेक्टरिस्टिक, है ना। फॉरवर्ड बायस में प्रतिरोध कम होता है, वोल्टेज और करंट के बीच में ये ग्राफ खींचा गया है, ये वी एफ है, फॉरवर्ड बायस का वोल्टेज है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में ये खींचा गया है। जब फॉरवर्ड बायस में कनेक्शन करके, फॉरवर्ड बायस का मतलब कनेक्शन आप समझ ही रहे हैं, है ना। प्लस वाला सिरा अगर प्लस टर्मिनल से और निगेटिव वाला सिरा अगर निगेटिव एन टाइप के मटेरियल से जोड़ा गया है तो वह फॉरवर्ड बायस होगा। और अगर प्लस वाला बैटरी का टर्मिनल ले जाके माइनस वाले मतलब एन टाइप के अर्धचालक में लगा दिया जाए, और यदि बैटरी का निगेटिव वाला टर्मिनल जो हमारा डायोड है उसके पॉजिटिव वाले टर्मिनल से ले जाके जोड़ दिया जाए तो यह रिवर्स बायस कहलाता है। तो इस समय आप देखेंगे कि यह जो है हमारा फॉरवर्ड बायस में दिखाया गया है, ठीक है, और ये रिवर्स बायस में। तो फॉरवर्ड बायस में कैरेक्टरिस्टिक खींचते समय जैसे ही हम लोग इसमें वोल्टेज का मान धीरे धीरे बढ़ाएंगे तो आप जैसा जानते हैं सिलिकॉन का पॉइंट सेवन वोल्ट पे जो बीच वाला पीएन जंक्शन होता है वह ब्रेक डाउन हो जाता है और जर्मेनियम का पॉइंट थ्री वोल्ट पर ही, है ना, जंक्शन ब्रेक डाउन हो जाता है और उसमें उसी के अनुपात में विद्युत धारा और विभव का मान क्या होता है, बढ़ता रहता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये फॉरवर्ड बायस में जब हम लोग इसमें सप्लाई देते हैं तो वोल्टेज धीरे धीरे बढ़ेगा, उसी क्रम में क्या होगा, विद्युत धारा बढ़ेगा और ये ग्राफ इस प्रकार से आता है। इसी प्रकार जो है जब हमको इसको रिवर्स बायस में रिवर्स बायस में इसमें हम लोग हाई, क्योंकि रिवर्स बायस में जो प्रतिरोध होता है उसका बहुत अधिक हो जाता है, तो जब रिवर्स बायस में हम लोग विभव इसमें धीरे धीरे बढ़ाएँगे तो धीरे, पहले तो कोई विद्युत धारा नहीं होगा, कुछ समय बाद इसमें अचानक रिवर्स ब्रेकडाउन हो जाता है और विद्युत धारा अचानक से बहुत तीव्र गति से बढ़ेगी। ठीक है, तो ये इसका ग्राफ था और ये शॉटकी डायोड थी। और शॉटकी डायोड का यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग विशेषताएँ देख लीजिए, है ना, क्या विशेषता होती है। देखिए ये आपके एग्जाम में आता है, आपके एग्जाम में क्वेश्चन क्या आएगा कि POWER DIODE क्या होता है और ये कितने प्रकार के होते हैं, विस्तार पूर्वक समझाइए। पाँच नंबर का ये क्वेश्चन आता है। ठीक है, तो ये यहाँ तक पूरा आपको लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो इसको नोट आप लोग जरूर करिएगा। और इसकी विशेषताएँ क्या होती हैं, धातु से एन टाइप सेमीकंडक्टर में वर्तमान प्रवाह की अनुपस्थिति के कारण यह एक ध्रुवी, ये जो डायोड होती हैं वो ओनली वन डायरेक्शनल होती है, है ना, बाई डायरेक्शनल नहीं होती है। फॉरवर्ड बायस में रहेगी तो इसमें विद्युत धारा जाएगी और रिवर्स बायस में रहती है तो ये अपने अंदर से विद्युत धारा को नहीं फ्लो होने देती, अर्थात एक दिशीय होती है, एक ध्रुवीय फ्लोएशन होता है, है ना। तो ये चीज़ें हैं। अगर आपको विद्युत धारा इसमें प्रवाहित करना है तो फॉरवर्ड बायस में जुड़ना है, और अगर नहीं करना है तो क्या करेंगे, रिवर्स बायस में। आप लोग जैसा कि जानते हैं डायोड एक स्विच की तरह काम करती है, ऑन मतलब फॉरवर्ड बायस, ऑफ मतलब रिवर्स बायस। ठीक है, तो दूसरा चीज़ इसके विशेषताएँ में क्या है, पीएन जंक्शन डायोड की तुलना में इसमें कम अवरोधन क्षमता होती है, मतलब इसकी चालकता क्या होती है, अधिक होती है, रुकावट इसमें क्या होती है, कम होती है। ठीक है, तो ये था। और इसका जो है हम लोग जो शॉटकी डायोड है इसका उपयोग कहाँ पे करते हैं, तो शॉटकी डायोड का उपयोग हम लोग इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग में शॉटकी डायोड का उपयोग इसके गुणों के कारण बहुत ही बहुत रेक्टिफायर के रूप में, मतलब एसी को डीसी में बदलने के लिए पावर सर्किटों में किया जाता है। ठीक है, ट्रांजिस्टर सदृशता को रोकने के लिए, ये सब करने के लिए जो है शॉटकी डायोड का उपयोग किया जाता है, मतलब रेक्टिफायर के रूप में एसी को डीसी में बदलने के लिए हाई वोल्टेज हाई करंट जहाँ पे फ्लो हो रहा होगा वहाँ पे इसके शॉटकी डायोड का उपयोग हम लोग करते हैं। तो आज हम लोग ये तीन चीज़ें पावर डायोड्स के बारे में हम लोग पढ़े, सामान्य उद्देश्य डायोड और इसके बाद फास्ट रिकवरी डायोड और हमने लास्ट में पढ़ा शॉटकी डायोड। तो ये तीनों चीज़ें आप लोग अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा और इसको सभी लोग याद कर लेंगे, क्योंकि ये एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ये आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन बार-बार पूछता है। ठीक है, तो पावर डायोड्स के बारे में इतना काफ़ी है और पावर, पावर डायोड्स यहीं तक ख़त्म हो जाता है। हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। ठीक है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।